इंडिया का कोई भी एग्जामिनेशन आप उठा लेंगे नेशनल लेवल का, अगर कोई एग्जामिनेशन एक से ज़्यादा दिन में या एक से ज़्यादा Shift में हो रहा है तो उसमें नॉर्मलाइजेशन किया जाता है। लेकिन केवल एक ऐसा एग्ज़ाम है ICAR UG का जिसमें आपको ये भरोसा नहीं है कि इसमें नॉर्मलाइजेशन वो करेंगे या नहीं करेंगे। एक एग्जामिनेशन का सबसे बड़ा डॉक्यूमेंट होता है उसका इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है। अगर NTA ने वहाँ पे लिख रखा है कि अगर यहाँ पे एक से ज़्यादा Shift में एग्जामिनेशन होता है तो हम इसमें नॉर्मलाइजेशन करेंगे, तो नॉर्मलाइजेशन करना उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये आपका राइट है कि नॉर्मलाइजेशन किया जाए। फ़ायदा और नुकसान वाली बात तो बाद में आती है, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में लिख रखा है वो आपको फॉलो करना पड़ेगा, चाहे कोई भी कंडीशन हो। नॉर्मलाइजेशन को लेके आपको किसी पे भी विश्वास नहीं करना है, ना NTA पे ना ICAR पे। लास्ट ईयर जब कुछ स्टूडेंट्स ने NTA हेल्पलाइन पे फ़ोन किया था तो वहाँ पे तो कोई भी बैठा रहता है, कुछ भी बोलते हैं वो। तो लास्ट ईयर उन्होंने बताया था कि हमने रिजल्ट दे दिया, अब नॉर्मलाइजेशन आपका ICAR करेगा। तो ICAR कुछ नहीं करता है, ICAR केवल आपका मेरिट लिस्ट प्रिपेयर कर देगा और काउंसलिंग करवा के आपको कॉलेज दिला देगा। सिंपल। जो भी कर सकता है नॉर्मलाइजेशन के लिए रिजल्ट डिक्लेयर होने के पहले ही वो हो सकता है, और वो केवल कर सकता है NTA। NTA से ही आपको उम्मीदें रखनी चाहिए, जो भी रख सकते हैं, और NTA पे ही आपको प्रेशर बनाना है अगर कुछ करना है नॉर्मलाइजेशन को लेकर, ठीक है। दूसरा कोई भी तरीका नहीं है अगर आप नॉर्मलाइजेशन चाहते हैं तो। सबसे पहले आपको क्या करना है, ट्विटर पे जितने भी स्टूडेंट्स हैं एटलीस्ट रिट्वीट करना है, अपने कुछ ट्वीट लिखने हैं, इन्फॉर्मेशन बुलेटिन का उसका स्क्रीनशॉट लेके अपलोड करना है, जो भी करना है, मीम्स बनाओ, क्रिएटिविटी दिखाओ नॉर्मलाइजेशन को लेके, लेकिन करो, एटलीस्ट करो। यहाँ पे सिर्फ यूट्यूब पे ये चीज़ देखने से फ़र्क नहीं पड़ेगा। जब आप कुछ अपनी तरफ से इनिशिएट करोगे, मेरी तरफ से कुछ इनिशिएट हो रहा है तो उसको सपोर्ट करोगे, तभी कुछ पॉसिबल हो सकता है। हमारा जो हैशटैग है NTA we want justice, इसको एज it is copy कर लेंगे और बीस सितंबर, ट्वेंटी सितंबर को सुबह ग्यारह बजे से आपको लगातार ट्वीट करने हैं। जिसको भी टैग कर सकते हो आप, चाहे वो न्यूज़ चैनल वाला हो, पॉलिटिशियन हो, ICAR हो, NTA हो, सबको टैग करो, किसी को भी छोड़ना नहीं है। कम से कम चालीस पचास जितने भी ट्वीट आप अपनी तरफ से कर सकते हो ज़रूर करिए, क्योंकि यही आप कर सकते हैं अपनी तरफ से, क्योंकि आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना है। रिजल्ट क्या आएगा वो हम बाद में देखेंगे। हमने कोशिश करी, हमारे मन में सेटिस्फेक्शन यही रहेगा। लास्ट ईयर भी जब हमने सीट विड्रॉ के लिए कोशिश करी थी तो हमने अपना पूरा एफर्ट दिया था बिना रिजल्ट को देखते हुए, लेकिन रिजल्ट आया हमारे फेवर में, पॉजिटिव रिजल्ट आया ना। तो ऐसे सभी स्टूडेंट जो निगेटिव हमेशा सोचते रहते हैं या फिर कमेंट्स में लिखेंगे कुछ नहीं होगा या फिर कुछ नहीं हो सकता है, तो दोस्त आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि अगर आप नहीं करना चाहते तो आपसे कोई भी एक्सपेक्टेशन नहीं है, लेकिन जो कर रहे हैं या करना चाहते हैं उनका मोरल आप डाउन ना करें। कृपया आप इन सभी चीज़ों से दूर रहें, आप अपनी पढ़ाई करें। पढ़ाई आपको भी करना है, लेकिन एटलीस्ट दो से चार मिनट इसमें भी देना है, क्योंकि पढ़ाई करके आप तीन सौ नंबर ला लोगे मैथ में। अगर आप अपनी Shift के Topper भी हुए तीन सौ नंबर के साथ, लेकिन फिर भी आपको बीएससी Agriculture नहीं मिलेगा अगर आप PCM वाले हैं तो। क्यों? क्योंकि bio वाले यहाँ पे साढ़े तीन सौ कितने स्टूडेंट्स लेके आए हैं, उनसे आप कम्पीट नहीं कर सकते। अगर नॉर्मलाइजेशन होगा तभी आप कम्पीट कर सकते हैं, और ये सिंपल तरीका है। आई होप आपको मेरा लॉजिक समझ में आ रहा होगा, आई होप आपको नॉर्मलाइजेशन समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा तो यूट्यूब पे वीडियोस देखिए कि नॉर्मलाइजेशन क्या होता है। जिनको भी आप फॉलो करते हैं उनको भी टैग करें, उनको भी रिक्वेस्ट भेजें कि आप भी वीडियो बनाइए, हैशटैग को सपोर्ट करिए। अगर आप कोचिंग चला रहे हैं फिर भी आप सपोर्ट करिए, नहीं चला रहे हैं फिर भी आप सपोर्ट करिए, क्योंकि अल्टीमेटली इससे फ़ायदा बच्चों का होगा, किसी का भी दूसरे का फ़ायदा नुकसान नहीं होने वाला है। जो भी फ़ायदा नुकसान होगा वो आपका ही होगा अल्टीमेटली, एट लास्ट किसी को भी दूसरे को फ़र्क नहीं पड़ता है। और मुझे भी आप कर लोगे तो एक अचीवमेंट हो जाएगी आपके लिए भी। से जज्बा आता है कि हाँ आपका नुकसान नहीं होना चाहिए, अल्टीमेटली आपको सपोर्ट करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ट्विटर आईडी की लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ पे फॉलो करें और उसके साथ साथ जितने भी वहाँ पे ट्वीट्स किए गए हैं ICAR UG से रिलेटेड उन सभी को रिट्वीट करें, उनको लाइक करें, जिससे और भी स्टूडेंट्स तक शो हों। सभी को आपस में फॉलो करें, फॉलो करेंगे तो आपका भी रीच बढ़ेगा और वहाँ पे भी ट्वीट्स का भी रीच बढ़ेगा। पहली चीज़ तो हमने देख ली है, आपको मास ट्वीट करने हैं। दूसरी चीज़ आपको ईमेल भी करने हैं। ICAR के जो ऑफिशियल हैं, NTA के जो ऑफिशियल हैं, NTA की जो हेल्पलाइन है उस पर भी आपको ईमेल करना है। ईमेल क्या करना है इसका आपको एक प्रोफार्मा टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, तो ज्वाइन कर लें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, वहाँ से आप डायरेक्टली कॉपी करें और जो भी मैटर है आप डायरेक्टली पेस्ट कर दें, अपने ईमेल आईडी से सेंड कर दें। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करें, जिससे उनको भी इस मैटर के बारे में पता चले। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही नए वीडियोस के लिए। मिलता हूं मैं आपको नए अपडेट के साथ नए वीडियो में। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें Krishi Kranti यूट्यूब चैनल। सचित आनंद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।